आप सभी दोस्तों का स्वागत है आपके YouTube channel study online channel में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करें और लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन की को प्रेस कर दें ताकि सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। आज हम इस वीडियो में एक से लेके एक हज़ार तक के वर्ग को निकालना सीखेंगे, वो भी चुटकी में, सेकंड में। दोस्तों ये वीडियो उनके लिए है जो परीक्षा में कभी-कभार फंस जाते हैं और वर्ग निकालने में उनसे बहुत दिक्कत होती है और जल्दबाजी में गुणा करने लगते हैं, जिससे समय जो है उनका काफ़ी ख़राब हो जाता है। तो आगे से अब नहीं होगा। तो उसके लिए सबसे बेसिक सी चीज़ है ये कि आपको एक से लेके दस तक के वर्ग याद होने चाहिए। वैसे तो आपको बीस तक होने चाहिए, लेकिन सबसे ज़्यादा मतलब बेसिक नीड्स यही है। तो सबसे पहले हम सीखेंगे दो अंकों वाले वर्ग निकालना, दो अंकों वाली संख्याओं का वर्ग निकालना। अब देखिए सबसे पहले मान लीजिए अगर आपको निकालना है चौदह का वर्ग या बारह का ले लेते हैं, बारह का वर्ग निकालना है। अब देखिए इसकी ट्रिक क्या है। तो सबसे पहले ये देखिए बारह की घात दो है, तो सबसे पहला जो स्टेप रहेगा वो हमारा रहेगा एक, इनका आपस में गुणा एक गुणे दो गुणे दो, ये कितना आया दो दूनी चार एकम चार। अब देखिए एक का वर्ग क्या होगा तो एक होता है, तो हम यहाँ पे एक ना लिख के जीरो एक लिखेंगे। दो का वर्ग क्या होता है चार होता है, तो हम यहाँ पे चार ना लिख के जीरो चार लिखेंगे। अब देखिए ये जो चार है जो आपस में गुणा करके आया है, इसको हम यहाँ पे यूनिट डिजिट को छोड़ के दहाई के अंक पे लिख के सबको जोड़ देंगे, यानी कि बारह का वर्ग क्या होता है एक सौ चौवालीस, जैसे कि आपको पता होगा। उसी प्रकार से आप सबका निकाल सकते हैं, जैसे कि तेरह का सबको याद है, तेरह का क्या होता है। तो अब देखिए तीन दूनी छः, छः एकम छः, यानी कि हमारा छः आ गया। इन सबका आपस में हमने गुणा किया, एक तीन और दो का ध्यान में रखिएगा, तो क्या आया हमारे पास छः आया। अब देखिए एक का वर्ग क्या होगा जीरो एक, तीन का वर्ग क्या होगा जीरो नौ, होता नौ है लेकिन हमें दो डिजिट ही रखना है। अब देखिए यूनिट डिजिट वाला प्लेस छोड़ के इस छः को हम यहाँ रख लेंगे, तो हमारा कितना आ जाएगा नाइन सिक्स वन और ये जीरो, जीरो की कोई वैल्यू नहीं, यानी कि तेरह का वर्ग क्या है वन सिक्सटी नाइन। इसी प्रकार आप किसी का भी निकाल सकते हैं, आप निकाल सकते हैं बहत्तर का, और बहत्तर का वर्ग आप चेक कर सकते हैं क्या होगा। तो देखिए सबसे पहले इनका गुणा सात दूनी चौदह, चौदह दूनी अट्ठाईस, यानी कि अट्ठाईस हमें लिखना पड़ेगा। अब देखिए सात का वर्ग क्या होगा उनचास, फोर्टी नाइन, और दो का वर्ग क्या होगा जीरो चार। दो अंक वाली संख्या के लिए तो हमें एक से दस तक बिल्कुल बेसिक नीड है, ये वर्ग हमें याद ही होना चाहिए। अब देखिए ये अट्ठाईस को हमने क्या बोला था यूनिट डिजिट छोड़ के यहाँ पे हम इसको पुट कर देंगे। अब देखिए ये चार आठ की आठ, इनको हम जोड़ रहे हैं, नौ और दो ग्यारह की एक, हासिल आई एक, और ये चार और एक मिलके क्या हो जाएगा पाँच, यानी कि इक्यावन सौ चौरासी, ये किसका, बहत्तर का वर्ग होगा। उसी प्रकार आप किसी भी संख्या का निकाल सकते हैं, उन्नीस का, तेरह, तिरसठ का, किसी भी संख्या का। चलिए निकालते हैं तिरसठ का वर्ग। तो तिरसठ के लिए देखिए छः तिया अट्ठारह, अट्ठारह दूनी कितना होता है छत्तीस, यहाँ पे हमने लिख लिया छत्तीस। अब छः का होगा छत्तीस, तीन का होगा नौ, तो हम क्या लिखेंगे जीरो नौ, ध्यान में रखिएगा। और यहाँ यूनिट डिजिट छोड़ के इस छत्तीस को यहाँ पे लिख देंगे। फिर इनको प्लस करना है, नौ छः छः तीन नौ और यहाँ पे तीन, तो इसका क्या आंसर आएगा तीन हज़ार नौ सौ उनहत्तर। ये किसका है, तिरसठ का वर्ग। अब उन्नीस का निकालते हैं तो नौ एकम नौ, नौ दूनी अट्ठारह, यानी कि हमें अट्ठारह जो है वो जोड़ना होगा इकाई का अंक छोड़ के। अब देखिए एक जीरो एक और नौ का क्या हो जाएगा इक्यासी, ध्यान में रखिएगा। और यूनिट डिजिट ये कटा और ये अठारह यहाँ पे हम रखेंगे। अब देखिए यहाँ एक, ये मैं काट इसलिए रहा हूँ कि यहाँ पे हमको इस अठारह को पुट नहीं करना है, नहीं तो हमारा जो आंसर होगा वो गलत हो जाएगा। आठ और आठ सोलह, एक आया, ये देखिए ये मिलके क्या हो जाएगा तीन और ये जीरो, यानी कि तीन सौ इकसठ। ये किसका है, उन्नीस का है। I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए अब तीन अंकों का निकालना सीखते हैं। चलिए दोस्तों, अभी तक हमने सीखा कि एक से लेके निन्यानवे तक की सभी संख्याओं यानी कि दो अंकों वाली सभी संख्याओं का वर्ग हम कैसे जल्दी से जल्दी निकाल सकते हैं। अब देखिए तीन अंकों वाली सभी संख्या का वर्ग निकालना हम सीखते हैं जल्दी से। तो चलिए निकालते हैं। तो सबसे पहले हम लिखते हैं 112 का वर्ग निकालते हैं। तो देखिए वहाँ पे हमने क्या किया था, इन संख्याओं का आपस में गुणा किया था। यहाँ पे हमको बस एक छोटा सा ध्यान रखना है कि आगे वाली संख्याओं का पेयर बनाना है। यहाँ देखिए ये 11 जो है इनके पेयर बना लेना है बस, और कुछ नहीं। उसके बाद इनका आपस में गुणा करना है। देखिए यानी कि पेयर बनाए तो देखिए 11 गुणे दो गुणे दो, यानी कि सबसे पहला स्टेप। और दो अंकों वाली संख्या में हम क्या करते थे, जैसे मान लीजिए 18 का निकालना है तो एक, आठ और दो ये पहले से पेयर बना हुआ, तो हम क्यों पेयर बनाएंगे, यहाँ पे हम आगे पेयर बनाएंगे। अब देखिए इसमें क्या होता था, इसका वर्ग लिखते थे यहाँ जीरो एक, इसका वर्ग लिख देते थे यहाँ पे चौंसठ, और आठ दूनी सोलह जो है यूनिट डिजिट छोड़ के यहाँ पे लिख देते थे, और सबका योग जो है वो आ जाता था हमारा क्या, वर्ग आ जाता था। अब उसी प्रकार से इसको समझिए कि तीन अंकों वाली संख्या में क्या करना है, इसमें भी पेयर बनाना है लेकिन आगे वाली संख्या का, यानी कि ग्यारह गुणे दो, ग्यारह का दो में और दो का फिर दो में जो पावर दी गई है इनका गुणा करना है। तो कितना आएगा, ग्यारह दूनी बाईस दूनी चौवालीस आ जाएगा हमारे पास। अब देखिए अब इसका वर्ग निकालना है कि ग्यारह के पेयर का वर्ग क्या होगा। अब दो अंकों वाली संख्या का वर्ग निकालना भी मैंने बता चुका हूँ, अगर आप याद कर सकते हो, वैसे तो याद कर लीजिएगा सभी एक से लेके बीस तक के वर्ग जो हैं आपको याद ही होने चाहिए, उससे और जल्दी आप निकाल सकते हैं, नहीं तो फिर आपको ग्यारह का फिर से निकालना पड़ेगा। तो जैसा कि ग्यारह का वर्ग क्या होता है सबको पता होगा एक सौ इक्कीस, अब देखिए, और दो का वर्ग क्या होता है, जीरो चार, यानी कि चार होता है, हम लेकिन लिखेंगे क्या पेयर में जीरो चार। अब देखिए यूनिट डिजिट को छोड़ के हम इस चौवालीस को इसमें जोड़ देंगे, यानी कि चौवालीस यहाँ लिखा जाएगा। अब देखिए चार की चार, ये वाला चार भी यहाँ आएगा, चार और एक कितना हो जाएगा पाँच, और ये बारह, यानी कि एक सौ बारह का जो वर्ग होगा वो बारह हज़ार पाँच सौ चौवालीस ही हमारा आंसर होगा। आप चेक कर सकते हैं। चलिए एक और क्वेश्चन से समझते हैं, अगर आपको समझ में नहीं आया तो इस बार संख्या हम लेते हैं कुछ ज़्यादा बड़ी ले लेते हैं, जैसे कि लेते हैं दो सौ इक्यावन। अब देखिए दोस्तों, एक से लेके बीस तक के आपको याद रहेंगे, अब पच्चीस आ जाएगा, छत्तीस आ जाएगा, जैसे मान लीजिए आठ सौ सतासी हो गया, इसके बाद लेते हैं तो अभी इसको करते हैं, दो सौ इक्यावन का वर्ग निकालना है। अब देखिए यहाँ हमने पेयर बना लिया, तो सबसे पहले अगर देखिए अभी तक तो हम सीख गए हैं, तो पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास, यानी पचास हमारा आ गया। पच्चीस का वर्ग होता है छः सौ पच्चीस, अगर नहीं पता तो पच्चीस का वर्ग आप निकाल सकते हो, पाँच दूनी दस और दस दूनी कितना होता है बीस। अब देखिए यानी कि हमको बीस जोड़ना है, एक दो का जीरो चार, पाँच का कितना होगा पच्चीस, और ये आपने बीस जोड़ा यूनिट डिजिट छोड़ के ये खट से आ गया छः सौ पच्चीस, आपको पता चल गया। अब देखिए यहाँ एक का वर्ग क्या लिखना है जीरो एक, और ये वाला पचास यहाँ पे जोड़ देना है, मतलब पाँच पाँच दस, ये हो जाएगा तीन और ये हो जाएगा छः, यानी कि तिरसठ हज़ार एक, ये किसका है दो सौ इक्यावन का वर्ग है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा, नहीं आ रहा तो चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। आठ सौ सतासी का वर्ग, या क्वेश्चन ऐसा आता है आठ सौ सत्तासी गुणित आठ सौ सत्तासी बराबर क्या होगा। ग्रुप डी में ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसको आठ सौ सत्तासी में आठ सौ सत्तासी का गुणा करना है, तो कई लोग क्या करते हैं, भोले बच्चे जो होते हैं वो गुणा करने बैठ जाते हैं, जबकि ऐसा नहीं करना है। अब देखिए इसका वर्ग निकालना है, आपको पता है इनका गुणा करना पड़ेगा। अब देखिए सात दूनी चौदह, चौदह का आपको करना पड़ेगा अट्ठासी में गुणा, ठीक है। तो अब देखिए कुछ लोग क्या करते हैं, चौदह का पहाड़ा याद नहीं रहता तो चौदह का अट्ठासी में ऐसे गुणा करने लगते हैं। आपको पहाड़े भी याद होना चाहिए, नहीं याद है तो ऐसे भी कर सकते हैं। आठ चौके बत्तीस, तीन, आठ चौके बत्तीस और तीन कितना होता है पैंतीस। अब ये हो जाएगा आठ, ये हो जाएगा आठ, ये दो आठ पाँच तेरह, एक आठ तीन कितना होता है ग्यारह और एक बारह, यानी कि हमें जो जोड़ना अंक है वो बारह सौ बत्तीस जोड़ना है। दोस्तों बड़ी संख्या है, आप कैलकुलेटर में भी चेक कर सकते हैं, मैं बता रहा हूँ। अब देखिए यहाँ पे आ गया अट्ठासी। अब अट्ठासी का वर्ग तो आप याद नहीं कर सकते, आपको दो अंकों का वर्ग निकालना बनना चाहिए जल्दी से। अब देखिए अट्ठासी का वर्ग निकालते हैं फटाक से, तो आठ अठैया चौंसठ और चौंसठ दूनी कितना होता है, देखिए साठ दूनी एक सौ बीस और एक सौ बीस, देखिए साठ से कितना ज़्यादा है, चार चार आठ ज़्यादा है, मतलब आठ हमको जोड़ना है एक सौ अट्ठाईस। आप माइंड में भी जोड़ सकते हैं इसको, तो यहाँ पे आ जाएगा एक सौ अट्ठाईस। अब देखिए आठ का कितना होता है चौंसठ और इस आठ का कितना होता है चौंसठ। अब ये एक सौ अट्ठाईस यूनिट डिजिट छोड़ के आप इसको यहाँ लिख दीजिए, यानी कि चार आठ छः चौदह की चार हासिल एक, चार दो छः और एक सात और छः और एक सात, यानी कि हमारा जो अट्ठासी का वर्ग आया वो सतहत्तर चौवालीस आया, यानी कि इसके नीचे हम क्या लिखेंगे सतहत्तर चौवालीस। अब देखिए सात का वर्ग क्या होगा, उनचास, वो यहाँ लिख देंगे हम। अब देखिए ये जो संख्या है ये हमें जोड़ना है, यहाँ पे कट करके इसको हम जोड़ देंगे वन टू थ्री टू। अब देखिए इसको जोड़ते हैं नौ चार दो छः चार तीन सात चार दो छः सात और एक आठ और ये सात, यानी कि हमारा आया सात लाख छियासी हज़ार सात सौ उनहत्तर। ये किसका वर्ग है, आठ सौ सत्तासी का। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। वैसे दोस्तों आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, जितनी ज़्यादा आप उतनी जल्दी इसको कर सकते हो। बात कुछ नहीं है, सिर्फ प्रैक्टिस की बात है। चलिए आपको होमवर्क दे देता हूँ, आप करके कोशिश करिएगा। एक सौ उन्नीस का करिएगा, एक सौ चौंतीस का वर्ग निकालिएगा और निकालिएगा एक सौ अड़तीस का निकालिएगा। ये आपके होमवर्क हैं। एक सौ सात का निकालिएगा, एक सौ बाईस का निकालिएगा। I hope आपको समझ में आया होगा ये, और एक सौ अट्ठाईस का निकालिएगा।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।